hello friend, Jay Mata Di. kaise hain आप सब? Aaj Ham aapke sath share karne wale hain सन 2023 में moni amavasya कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है और अमावस के नियम क्या होते हैं, इसमें हमें क्या-क्या नियम करने चाहिए, कैसे पूजा करनी चाहिए और हमें क्या-क्या करना चाहिए, सही जानकारी इस वीडियो में हम आपके साथ आज शेयर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, शास्त्रों में माघ का महीना सबसे पवित्र महीना माना गया है। ये महीना स्नान दान के लिए भी काफ़ी शुभ होता है। इस माह में पड़ने वाली मावस तिथि को मौनी अमावस्या कहते हैं। मान्यता है कि मौनी अमावस्या के दिन दान पुण्य करने से और इस दिन मौन रहकर व्रत करने से जातक की सभी मनोकामना पूरी होती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप पूरा दिन मौन रह के व्रत, अगर आप इस दिन पूरा दिन जो है मौन नहीं रह सकते तो कम से कम सवा घंटा तो मौन रहना चाहिए इस दिन। तो फ्रेंड्स देखिए, ये मौनी अमावस्या, मौनी अमावस्या का मतलब होता है मौन, तो हमें कम से कम सवा घंटा तो मौन रहना चाहिए इस दिन। अगर आप पूरा दिन मौन नहीं रह सकते तो कम से कम सवा घंटा आप ज़रूर रहिए इस दिन। अगर आप पूजा या फिर व्रत वगैरह करते हैं तो ज़रूर करना चाहिए नियम, आपको इस नियम से व्रत शुरू करना चाहिए या फिर इस दिन ऐसे पूजा करने के बाद सवा घंटे तक मौन रहना चाहिए, क्योंकि आजकल के टाइम में पूरा दिन जो है मौन रहना पॉसिबल नहीं हो पाता, तो कम से कम सवा घंटा। तो और फ्रेंड्स देखिए, माघ के अमावस के दिन संकट तट पर देवी देवताओं का भी वास होता है, जिस कारण से इस दिन पवित्र नदी या फिर कुंड में स्नान करना भी बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है। तो इस दिन जो है बहुत सारे लोग कुंड या तट पर गंगा स्नान भी करते हैं और अगर नहीं जा पाते जैसे बाहर स्नान करने तो घर में ही जल्दी सुबह उठकर सूरज निकलने से पहले ही हमें स्नान कर लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, माघ मास की अमावस जो है 21 जनवरी को पड़ रही है और माघ का महीना स्नान दान के लिए पवित्र होता है। और फ्रेंड्स, तो अगर आप पूजा दान स्नान करने वाले हैं या करते हैं मौनी अमावस्या पे, तो 21 जनवरी एकदम सही तिथि है। इस दिन ही जो है मौनी अमावस्या है, तो आप दान पुण्य स्नान वगैरह कर सकते हैं इस दिन। अगर आप व्रत भी करते हैं तो व्रत भी कर सकते हैं 21 जनवरी को। तो मावस तिथि कब शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, मावस का शुभ मुहूर्त क्या है, ये भी हम आपको बताते हैं। तो साल 2023 में मौनी अमावस्या 21 जनवरी 2023 शनिवार को है और मावस तिथि जो प्रारंभ होगी वो 21 जनवरी सुबह छः बज के सत्रह मिनट पर होगी और समाप्त होने की जो तिथि है वो 22 जनवरी दो बज के बाईस मिनट पर। तो दो बज के बाईस मिनट पर, दोपहर के दो बज के बाईस मिनट पर नहीं, जो सुबह के मतलब दो बज के बाईस ए एम जब होते हैं तब सुबह सुबह। तो 12 बजे के बाद 22 तारीख लगती है। फिर उसके बाद जब दो बज के बाईस ए एम होंगे उसके बाद से ही जो मावस तिथि समाप्त हो जाएगी।
इसीलिए मौनी अमावस 21 जनवरी की पड़ रही है। उदय तिथि के अनुसार ही मौनी अमावस मनाई जा रही है। और जो मौनी अमावस के शुभ योग बन रहे हैं दान पुण्य के लिए, स्नान के लिए, वो सुबह छः बज के सत्रह मिनट से दोपहर दो बज के पैंतीस मिनट तक हैं। तो इस बीच में आप दान पुण्य और स्नान दान वगैरह कर सकते हैं और अपने पितरों का दर्पण और पितरों के लिए पूजा वगैरह भी कर सकते हैं इस समय में। सुबह छः बज के इक्कीस जनवरी सुबह छः बज के सत्रह मिनट से दोपहर दो बज के पैंतीस पैंतीस मिनट तक। तो फ्रेंड्स, मौनी अमावस के दिन जो है ब्रह्म मुहूर्त में जल्दी उठकर गंगा स्नान करना चाहिए। अगर गंगा स्नान संभव ना हो तो हमें अपने घर में ही जो नहाने का जल होता है उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला के स्नान करना चाहिए। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में, मतलब सूरज निकलने से पहले ही हमें स्नान कर लेना चाहिए और उसके बाद हमें स्नान करने के बाद सूरज को अर्घ देना चाहिए। सूरज को अर्घ देने के बाद हमें विधि पूर्वक विष्णु भगवान की पूजा करनी चाहिए। इस दिन जो है विष्णु भगवान की पूजा की जाती है और मावस के दिन ब्राह्मणों को भोजन भी कराना चाहिए, गरीबों की मदद करनी चाहिए, दान पुण्य करना चाहिए। गाय के लिए मतलब चारे के लिए हमें दान करना चाहिए। गौशाला में जाके जितना हम पे बन पड़े हम जो है चारा खिलाएं गाय को जाके। अगर खुद नहीं खिला सकते, अगर गौशाला में संभव ना हो जाना, गाय को चारा खिलाना संभव ना हो तो आप जो है गौशाला में दक्षिणा दे सकते हैं गाय के चारे के लिए। और फ्रेंड्स, मावस पितरों की तिथि भी मानी गई है। ऐसे में इस दिन जो है पितरों को याद कर उनका तर्पण भी करना चाहिए और पितरों के नाम का दान पुण्य करना चाहिए। पितरों के नाम की हमें पूजा भी करानी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको हमारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी।